आप देख रहे हैं दखल न्यूज गोट सेगे मसले पसाथी प्रक्या सिंग बैक पूर्ट पर संसाद में माननी पड़ी दो बार माथ सांसत प्रग्या को दी कॉंग्रेस विधायक गोवर्दन दांगी ने थमकी सामने आये तो जला दूगा सेकारिता मंत्री गोविन सिंग लेंगे रिटार्मेंट अब नहीं लड़ेंगे विधान सभाचुना कर्ज माफी के जखकर में किसान जुए परिशान नाखाद मिल पा रही है और नाम भी और गोवालियर में विधायक प्रमीन पाथक बने ज्राइवारी रिक्षा में मंत्री विजयर अच्वी साथ्म को गुमाया नमस्कार मैं हूँ शेफाली आप देख रहे हैं दखलनी उस खबर विस्तार से भाजपा सांसाद साध्वी प्रग्या को नाथुराम गोट से पर दिये अपने विवादित बयान के लिए लोग सभा में दूसरी बार माफी मांगनी पड़ी है पहली बार माफी मांगने पर विपक्ष ने साध्वी पर सशर्थ माफी मांगने को कहा था इसके बाद सर्वदलिय बैठक में निर्णे लिया गया था कि साध्वी दोबारा माफी मांगे इसके पूर पहली बार माफी मांगते हुए साध्वी प्रग्या ने कहा था कि मेरे ठाकुर के बयान के बाद सदन में गांधी जी की जय के नारे गुंज ने लगे। वहीं दूसरी ओर विपक्ष ने साधी प्रग्या द्वारा माफी मांगने के तरीके से नाखुशी जताई। गुरवार को उन्हें संसद की रक्षा समीती से हटाने के साथ ही संसदिये दल की बैठक में चामिल होने पर रोक लगा दी गई थी। शारव जिनिक तोर पर आतंकबादी कहा गया। मेरे साथ तच्कालीन सरकार द्वारा रचे गए शड्यंत्रों के बार्जूद अदालत में मेरे खिलाफ कोई आरोक सिद्ध नहीं हुआ है। बिना दोजी सिद्ध हुए मुझे आतंकबादी कहना गानून के खिलाफ है। इस घटना करम के बाद भाजपादी साथी प्रग्या को लेकर राहुल गान्धी द्वारा दिये बयान पर हमलवर होती नजर आई। बताया जा रहा है कि इसके बाद साथी प्रग्या में पार्थी महसकी भूपेंदर सिंध यादव से भी मुलकात किया। इस विधायक ने भाजपा सांसत प्रग्या ठाकूर को जिंदा जलाने की धंकी दी है दांगी ने कहा कि प्रग्या ठाकूर कभी सामने आई तो उसका पुतला नहीं बल्कि उसे पूरा साक्षा जला भी देंगे प्रग्या ठाकूर ने लोग सभा में दिये अपने बयान पर उपजे विवाद पर सफाई दी है वहीं हर जगा उनका विरोध तेज होता जा रहा है ब्यावरा से कॉंग्रिस विधायक गुबर्दन दांगी इस मसले पर कुछ ज्यादा ही तैश में नजर आए इस बड़बोले विधायक ने साधी प्रग्या सिंग को जिंदा जलाने की धंकी देगी इस विधायक का कहना है कि कभी सांसत साधी प्रग्या सामने आई तो उनका पुतला नहीं उन्हें साक्षा जलाया जाएगा आप भी सुनने इस विधायक की धंकी पूरा पुदला नहीं प्रग्या ठाकुर को कभी आई भी तो म शाक्ता जला भी देंग़ बोपाल से सांसद प्रग्या धाकुर ने लोग सभा में चर्चा के दोरान कथे तोर पर महात्मा गांधी के हट्यारे नाथूरामकोट्से को देशभक्त करार दिया था इस पर सियासी माहल गर्माया हुआ है लोगसभा चुनाव में पूर्व मुख्यमंतरी दिगवीजय सिंग की जीज के लिए मिर्ची यग्द करने वाले मिर्ची बाबा इंदीनों फिर सुर्खियों में हैं मिर्ची बाबा ने सांसद साध्वी प्रग्या पर निशाना साथते हुए कहा कि राष्ट पिता महात्मा गांधी की हत्या करने वाले नाथुराम गोटसे से साध्वी प्रग्या का क्या रिष्टा है जो हर बार वो गोटसे को राष्ट भस बता देती है मिर्ची बाबा ने समाधी लेने पर पल्टी मार दी है और उन्होंने लोगों से इसके लिए माफी मांगी है अपने विवादित बयानों और अजीब कारियों से सुर्खियां बटोरने वाले मिर्ची बाबा ने सांसद साधी प्रग्या पर निशाना साथते हुए कहा कि साधवी प्रग्या का नाथुराम गोच्छे से क्या रिष्टा है जो हर बार राष्टपिता महात्मा गांधी के हत्यारे को राष्टभक्त बता देती है वे पूरे देश से माफी मागे अगर उन्हें संसद में कोई बात करनी है तो भोपाल के विकात की बात करें ना कि आतकवादियों की बात करें साथ ही उन्होंने कहा कि क्या कारण है कि नरेनबोधी साधवी प्रग्या के बयान पर बार बार कहते हैं कि उनका मन दुखी हुआ है फिर भी प्रग्या पर कारवाही क्यों नहीं की जाती है लोग सभा चुनाव में मिर्ची बाबा ने पूरव मुख्य मंतरी दिग विजय सिंग को भोपाल से जिताने के लिए मिर्ची यग्य किया था साथ ही कहा था कि अगर दिगविजय नहीं जीते तो वो समाधी ले लेंगे लेकिन ऐसा हुआ नहीं दिगविजय चुनाव हार गए और मिर्ची बाबा गायब हो गए अब मिर्जी बाबा ने समाधी लेने के विचार पर पल्टी मार दी है और इसके लिए उन्होंने लोगों से माफी भी मांग ली है प्रदेश की गमलनाव सरकार के सहकारिता मंत्री गोविन सिंग ने एक बयान देकर राजनेतिक गलियारों में हल्चल मचा दी है उन्होंने कहा है कि वे लंबी राजनीती कर चुके हैं अब वे रिटार्मेंट लेंगे और अगला विधान सभा चुनाव नहीं लड़ेंगे उनकी सीट पर अब कोई सक्रिय युवा चुनावी मैदार में उतरे प्रदेश की गमलनाथ फरकार में स्वेहकारिता मंतरी गोविन सिंग ने राजनीती से रिटार्मेंट पर बयान दिया है और उन्होंने दावा किया है कि वे अगला विधान सभा चुनाव नहीं लड़ेंगे मैंने चुनावा कि 35 साल हो गए करमचारी भी रिटार हो जाता है 15-25-35 साल हो जाते हैं अब 35 साल लंबी होती है नहीं लटों को मौखा मिलना चाहिए लेकिन मैंने का चुनावड नहीं लड़ने का कहा है लेकिन मैं राजनीत में रहूँगा और सक्री रहूँगा राजन सवा नहीं लाएंगे लोग सवा की कुछाज में ही रहा हूँगा मदभरदेश के ग्रह मंतरी बाला बच्चन ने कहा अब बीजेपी को बताना है कि वे किसे मानती है गांधी को या गोडसे को बीजेपी साजवी को गोडसे की विचारधारा पर चलने के लिए उकसा रही हो पर चाहिए जब तक बड़ी कारवाई नहीं होगी तब तक मैं नहीं समस्ता हों कि इस बात का परियाप्त जवाब उनकी पार्टी के दुवारा दिया गया है इस वक्ता हुए पे तब तक माना नहीं जाए ग्रेमंतरी बाला बच्चे ने कहा कि प्रदेश के हर समभाग में आईजी और डियाईजी के साथ पुलिस रिवा की समीशे बैठक कर रहे हैं पुलिस में फिटनेस और कर नारे बाली की जिसके बाद कांग्रेस और भाजपा कार्यकर्ता आमने सामने आ गया ज़िए योजना समीटी की बैठक लेने कलेक्टर्ट सबागार पहुचे प्रभारी मंतरी की बैठक के बाद कांग्रेस और बीजेपी कार्यकरता के बीच हंगामा शुरू होobilे क refers दोन योजना सनीती की बैठा के बाद जाते वक्त भार्ती जंता पार्टी के विधायक के पीतर पार्थी और रीवा विधायक राजिन शुक्ल के प्रतिनी धी विवेक दुए उनसे चर्चा कर रहे थे तब ही यह हंगामा हुआ जिन्दाबाद किनारे लगा दिये जिससे थोड़ी देर के महाल अफरा तवरी वाला हो गया फिर प्रभारी मंत्री जी ने और हमने मिलके उस महाल को साहले सांत किया है प्रभारी मंत्री ने बड़े अच्छे भंक से सुना है टेकल किया है कहा है कि नगर निगम आयुक्त के दरसल कुछ दिन पूरब भार्द्य जंता पार्टी के विद्षाइकों बानेताओं द्वारा नगनिगम परिसर में बनेर परिशत भवन का लोकारपन बिना किसी मंजूरी के जबरन ताला तूर कर दिया गया जिस पर नगनिगम आयक्त सबाजी की यादव कारवाही करने की त बात्य जंदापार्टी के लोग प्रभारी मंतरी से कर रहे थे कि तभी किसी ने पीछे से कॉंग्रेस पार्टी जंदाबाद के नारे लगा दिये तो भाजपा के लोगों ने भी नारे बाजी शुरू कर दी और देखते ही देखते आप रतफ्दी का माहल निर्मित हो गया अपना पक्षे था। तोनों पक्षे के लोग साथ हुमें थे। और एक पक्षे ये बात आ गई कि बाती जंता पाईटी के कार करता हूं कि घिलाब नगर निगम कारवाही कर रहा है। चिकित्सा शिक्षा मंत्री एवन संस्कृती मंत्री विजे लक्ष्मी साधो गौलियर पहुची तो कॉंग्रेस विधायक प्रविन पाठक ने इए रिक्षा में उनको खूब घुमाया। प्रियोक्षाला का अवलोकंधी किया। क्याबनेट मंत्री डॉक्टर विजे लक्ष्मी साधो गौलियर पहुची तो कॉंग्रेस के विधायक प्रविन पाठक ने इए रिक्षा में बठा कर खुद रिक्षा चलाया। और उन्हें जैरोग अस्पताल परिशर की विवस्थाओं का जाइजा लेने के लिए अस्पताल पहुचाया। मंत्री मोहद्या ने इए रिक्षा में पहुचकर गौलियर में नवनिर्मित सुपर स्पेशलिस्ट होस्पिटल कमलार राजा अस्पताल सहित अन्य चिकित सफ विधाओं का जाइजा लिया। मंत्री के साथ दोनों विधायक प्रवीन पाथक और मुन्ना लाल गोयल भी मौजूद थे। समें ब्रेक का है ब्रेक के बाद जल्द हाजिर होंगे आप देखते रहिए दखल लिए। संगीत की स्वाद लहरियों से सांस्क्रिट एक ताने बाने तक चंबल के पिढ़ों से नकसलवादियों के गड़ तक जोपड़ी से मेहलों तक थेलों से मेलों तक पक्डंडियों से सड़कों तर गाउं से शेहरों तर व्यापार से उद्योगों तर राज़्टीती से कूटमीती तर दखन न्यूज आपके हट प्रिक के बाद आपका स्वागते तीन महा की देरी से भुकतान और सांधा चूला के तहट भोजन सम्हू की राशी में से 500 रुपे प्रती महा काटे जाने से नाराज स्वासाहिता सम्हू की महिला कारेकरता ने विरोद प्रदशन कर रैली निकाली महिलाओं का कहना है कि उनको नियमित किया जाए और पूर्व सरकार की तरहां उनको हर महिले राशी का भुकतान किया जाए हर्दा में मध्यान भोजन में कारेरत महिला स्वासाहिता सम्हू ने भारते मज़ूर संग के आवाहन पर सरकार की नीतियों के खिलाफ रैली निकाली और कलेक्टर परिसर पहुचकर मुखमंत्री के नाम स्टम को ग्या पंचोपा महिलाओं ने बताया कि आंगनबाडियों में साजह चूला के तहट धूचन सम्हू की राशी में से 500 रुपे प्रतिमहा महिला रसर्यों से काटा जा रहा है जिस पर ततकाल रोग लगाई जाए पूर में भी मध्यप्रदेश शाचन द्वारा यह राशी प्रतिमहा दी जाते थी परन्तु विगत दो महा से सम्हू के खाते में यह राशी काटी जा रही है मैलाओं का कहना है कि हर्दा जिले की कुछ आंगन बारियों में मध्यान भूजन का कारे प्रावेट एजिंसी को दिया गया है जिसे बंद कराया जाना चाहिए ता कि सहता सम्हू का कारे सुचारू रूप से चल सके मध्यान भूजन में लगी महिला रसोयों को नियमित करमचारी बनाया जाए और जब तक महिला रसोयों की नियमित करमचारी नहीं बनाया जाता कई बार सरपंच ने इसकी शिकायद बड़े अधिकारियों से की लेकिन कोई कारवाई नहीं हुई सरपंच सही दो दजन से ज्यादा लोगों ने इसकी शिकायद कलेक्टिड में की है किंग रॉली में प्रधान मंत्री आवास योजना के तहट मिलने वाली राशी के बदले हज़ारों की रिश्वत मांगी जा रही है देश के प्रधान मंत्री नरेन मोदी की मंचा है कि गरीब लोगों को बिभिन योजनाओं के माध्रम से लाभानवल्ट किया जाए लेकिन रोजगार साहयक शाषन की योजनाओं का लाभ लेने वाले हिद्गराईयों से धन एकने मिल लगे हुए है कुछ ऐसा ही मामला कथूरा पंचायत में देखने को मिला जहां कतूरा की आदिवासी महिला सरपंच जागमती रोजगार साहयक से परिशान होकर कलेक्टेट पहुची और सीओ से मदद की गुहार नगाई सरपंच का कहना है कि रोजगार साहयक संजेपांडे प्रधान मंत्री आवास योजनवा सौचाले की किस्त जारी करने के आवज में हजारों के रिश्वत ले रहे हैं कौन हो सरपंच जो है तो मैं हूँ हूँ सब चलूगा उगा के शियो सब भूले कि खाय देखेंगे लेकिन आप तक आग दिन तक कोई रवाई ने ही वसला सुने लोगार सुने मरे क्याल नहीं है कि संजेप पंडित पैसा बीस हजार लिकली तो पांच हजार लिद गन के ल कि शिकायत की है और बताया कि गरीब आदिवासियों से आवास की केश्ट जारी करने के लिए रिश्वत ली जा रही है आवास के लालच में ग्रामीरों ने पैसे भी दे दिये लेकिन दिमांड लगातार बढ़ती जा रही है इसकी शिकायत जनपत सी यूवी के सिंग से भी की लेकिन अब तक कोई कारवाही नहीं ही है जाते हैं और लगातार हर महीने हम लोग बैठाग लेते हैं इसमें सबको यह समझा जाता है कि लोग इस प्रगार के प्रलोवर में ना पड़े क्योंकि ऐसी सी डेटा बिल्कुल बदल नहीं सकती परन्ति इसके बावजूद भी कुछ लोग इस प्रगार की गंती कर रहे है तो हम लोग अपने इस तर पर जोगई भागी कारवाई है और प्रमानित पाई जाती है तो और सियो जंपर को कह दिया गया इसमें बिल्कुल जाज करें जाज करें जाज करें रिपोट आता है हम लोग कर दो में विशेश रूप से जीपी माली वामकुल गुपता शामिल रहे गौलियर में घूसखोर पुलिस का एक बार फिर खुलासा हुआ है एक आम आदमी ने कार में बैटकर रिश्वत लेते पुलिस वालों का वीडियो बनाया और उसे बड़े अधिकारियों को सौप दिया लेक एक लोडिंग वाहन को रोका और उससे सौदेबाजी करने लगे काफी देर तक इनके बीच बाची चलती रही उसके बाद रिश्वत की राशी तैह हुई और उसे पुलिस वाले ने जेब में रख लिया कार चालक ने बड़ी ही सफाई से कार के बैक मेरर में देखकर इसका जानकारी दी लेकिन जब इस खुसखोर पुलिस वाले पर कोई कारवाई नहीं हुई तो इसे सोचल मीडिया पर वाइरल कर दिया नंतिवाडा में एक महिला सहे तीन इनामी नक्सलियों को गरफतार किया गया है इन नक्सलियों पर हत्या लूट आजजनी जैसी कई घटना क को अंजाम देने के गंभीर आरोप हैं दंतिवाडा में पुलिस को एक बार फिर बड़ी सफलता हांत लगी है मिच्ची पारा के पास नहाडी ककाडी के जंगलों में डियाजी टीस वा दंतेश्वरी फाइटर्स की महिला कमांडों ने घीरा बंदी कर नक्सलियों को गरफत बताया जा रहा है कि तीन नक्सलियों में एक महिला नक्सलि भी शामिल है एस्पी अभिशेक पल्लव ने बताया कि खबर आई थी नक्सलि बड़े हमले की तैयारी कर रहे हैं जिसके बाद सर्चिंग अभ्यान चलाए गया सर्चिंग के दौरान नक्सलियों ने फायर किया नक्सलियों को धिराबंदी कर धरदब ऊचा गया एस्पी ने बताया कि नक्सलियों ने एस्पी कलेक्टर सहित कई बड़े अधिकारियों को बंग से उड़ाने का प्लान कर रखा था जिसके लिए कई दिनों से रेकी की जा रही थी, पुष्टाच में इन नक्सलियों से और कई राज खोले जाएंगे लगतार नक्सलियों पर कारवाई और आत्मसमरपन करने से ये नक्सली बॉखला गए हैं इसलिए इस तरहा की योजनाय बना रहे हैं पकड़े के नक्सलियों पर हत्या लूट आगजनी जैसी कई गंभीर आरोप हैं लगतार पर पर कूचना आ रहे थे कि नक्सली बड़ी हमले की तैयारी कर रहे हैं करीब 50-70 नक्सलियों की सखी का फूचना के उपर पुरिस पार्टी निकाली गए करीब 15-20 नक्सलियों वर्डी धारी जो थे हैं उन्होंने पुलिस के उपर फाइडिंग सुरू कर दी आत्मों अरक्षा पुलिस पोर्स ने भी फाइडिंग हो लिए फाइडिंग के बाद कुछ लोग वर्डी धारी भागते वे दिखें न हतियार से पाक है तो उसमें एक वर्डी धारी हर्मा मरकाम पकरा जया उर्फ गुद्रा और दूसरी वर्डी धारी कोसी उर्फ शांती पकड़ी गी जो हर्मा मरकाम की पहचान परेंडर नक्सलियों द्वारा और उसके इंट्रोगेशन के बाद मलांगीर LGF डेप्टी कमांडर 303 रखता था वो तीन लाख का इनामी के रूप में हुई किरायदार से मकान खाली कराना एक उवख को इतना महंगा पड़ गया कि उसकी जान पर बनाई किरायदार ने मकान मालिक को गोली मार दी गनीमत रही कि गोली युवख के पेट के नीचे लगी जिससे युवख की जान बच गई युवख को जिलास पताल में भरती कराए गय चातरपूर में मामुली विवाद के चलते यूवक को दिंदहारे गोली मार कर घायल कर दिया गया घटना खजराहु थाने के हनवान मंदिर के पास की है जब यूवक केलाश पाल किसी काम से गा रहा था तबी बड़े खान नामक का एक यूवक ने उससे बुलाया और फिर दे पोलिस में माम नदैजकर आरोपी की तलाश शुकर दी है उसने पहले मुझते मारा है फिर यहां पर दूनी मारती है थाना खजराओ शेत्री घटना है आज मोनिंग की यह गटना है इसमें केलास पाल नामक बिट्टी को गोली लगी है केलास पाल के मकान में पूर में मड़े खान करके एक रहता था और मकान खाली करा ले गया था विबाद हुआ था उनमें और आज यह गटना हुई है वेकर पंजबर दी जा रहे है और अब तलास की जा रहे है इसे गिरी उपताई के लिए मुखिमंतरी कमल陽 जी किसानों की कर्जमाफी का आपका वादा अब किसानों के लिए परिशानी का सबब बनता जा रहा है कर्जमाफी के चक्कर में किसानों को सुसाइटी ने अब खाद विज नगत देना शुकर दिया है यूरिया खाद की काला Warsारी इसकदर बढ़ गई है कि किसान दोकानदारों से उचे दामों में खाद खरीडने को मजबूर है काला वाजारी से तंगाखर किसानों ने राजपाल के नाम कलेक्टर को ग्यापन सौप कर अपना विरोज जदाया है किसानों का कहना है कि अगर उनकी मांगे नहीं मानी गई तो वो आत्म दहा करेंगे कमलना सरकार अब किसानों पर राजनीती करना बंद कर दे मद्द प्रदेश में किसानों के लिए बड़े बड़े वादे करके सक्ता में आई कमलना सरकार में गर्ज माफिय और अतिवर्ष्टी के बाद आप खाद यूरिया का संकट गहराता जा रहा है किसान खाद बीजना बिलने से परशान हो रहे हैं हरदा में यूरिया खाद की कालावा जारी चरम सीमा पर है जिसके करान किसानों को यूरिया खाद नहीं मिल पा रहा है और किसान दुकानदारों के हाथ औलुतने पर मजबूर हो रहे है सोसाइटी में जहां एक और यूरिया खाद उपलब्द नहीं है वहीं दूसरी और किसानों की मजबूरी का फाइदा उठाती हुए दुकानदार तिक उने दाओं पर खाद बीच रहे है मजबूर्द शाहसन दौरा 266.50 पैसे यूरिया का रेट निज़ा रहे थे जबकि दुकानदार 650 रुपे में खाद बेच रहे है किसानों का कहना है कि 2 लाग की कर्ज माफी की वज़े से सोसाइटियों ने आप खाद बीच नगत देना शुरू कर दिया है जिससे किसान परिशान हो रहे है और वो गहूं अगेरा स्वायन के जो बोनेस पूराने थे वो तो डाले एक सो साथ रुपे तो डाले जो राज ये सरकार ने करी थी है ना वो लाग रुपे दे या नहीं दे मगर एक सो साथ रुपे गहूं के तो देना चाहिए खाद की बड़ी किल्ला थोरी यूरिया की एक एक पानी देने की स्थिती में गहूं में आ गया है लेकिन खाद परियाप तो मात्रा में नहीं मिल रहा है अपने जो प्रभारी मंत्री आया थे जारपा ग्राम में और कडोला में उन्होंने कहा था कि खाद आपको परियाप तो मात्रा म मिलेगा लेकिन बहुत दिक्कत आ रही है और सोसाइटियों के माध्यन से भी खाद नहीं मिल पा रहा है और मजबूरी में करजा लेके किसान खाद ले रहे हैं जरूर आप देखें कि खाद भी बराबार मिलें क्योंकि फाली इतना गिरा है कि खाद भी इसकी खास्तों से होगी कभी नहीं पढ़ना चाहिए उसके जो भी प्रवंदन हो सकते हैं किसान व्यापारियों के हाथों खुली आम लुटा जा रहा है काला बजारी से तंगा कर किसान राजिश शर्मा ने राजपाल के नावे ग्यापन डिप्ती करेक्टर को सूपा और मांग किये कि अविलंब किसानों को यूलिया खाद उपलत कराने की पहल की जाए वाव खाद आ चुका है इस सम्मन में उपसंचालक कर्शी विवाक का कहना है कि इस वर्ष गयों का रखबा बढ़ा है जिससे खाद की शौटे जा रही है अब अधिकारी किसानों को सिर्फ आश्वासन देते नजर आ रहे हैं कमलना जी क्या किसानों ने आपको इसलिए बूट द हैं और किसानों के लिए कुछ कर नहीं सकते तो किसानों पर राजनीती बंद करें कहा गया पूर कॉंगर्स अद्यक्ष राहूल गांदी के कर्जमाफी का वादा रहूल ने कहा था कि अगर देश दिन में मुक्तमंतरी कर्जमाफ नहीं कर पाएंगे तो उनको बदल दिया जाएगा तो आप तक मद्द्व प्रदेश का मुक्तम्तरी क्यों नहीं बदला गया और थीज वोरी यूरिया लगेगा मेरो को अभी तक वहार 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 वह सबटके आएंप लेकार रहां और अवेमना बहुट रहा है विगत एक मेने शे मत्द्व पर्देश शासन की न परभरी मंत्री पीजी सर्मा जी ने आके घर्दा जिले में आदेस करा था ग्राम मातला में कि किसानों की यूरिया की किल्लत दूर करी जा आधिकारियों से आधिकारियों ने उसका आदेसका पालन नहीं करा आज बताईए कि कमलनाच जी की जो सरकार ने जो बादा करा था किसानों से 2 लाग उर्पे का कर्ज माप करने का राहूल गांदी जो राश्ट्य अद्यक्ष है उनने बादा करा था कि मद्द परदेश में गांगरेश सरकार बनेगी तो हम किसानों का कर्ज माप करेंगे नई तो दस दिन में सरकार मुख मंतरी बदल देंगे मैं रहुल रांडी चैसे पूशन जाता हूँ कि आपको आधेस का पालन हुआ यह मद्द परदे शासन के जो मुख मंतरी कमलनात जी एसा किसानों के साथ क्यों खिलुवार करा हूँ कि किसानों के उपर से राजमीतिक करना बंद कर दो, पूर्ता पेजामा घरी करके रग दो लोग स्वास्ते यांतरी की मंत्री सुखदेव पांसे ने कहा कि कमलनाथ सरकार की सबसे पहली प्राजमिक्ता है लोगों के लिए पानी की विवस्था करना ग्रामीर और शेहरी छेत्रों में पानी की कमी को दूर करने के लिए MP सरकार राइट टू वाटर लेकर आ रही है पिये ची मंत्री सुखदेव पांसे ने कहा कि शेहरों में पानी की विवस्था नगर निगम को करना होती है जो भाशपा शास्यते हैं वे इस और ध्यान नहीं दे रहे हैं सरकार राइट टू वाटर कानू ला रही है IIT दिल्ली के साथ अनुबंद कर योईनाओ की बहतर प्लानिंग का काम करने का फैसला लिया गया है सरकार ने 68,000 करोड रुपे की योईनाए बनाई है जिसमें से 6,672 करोड रुपे के काम दो साथ में पूरे हो जाएंगे मंस और मीमच मुलताई बैतूल और छिनवारा के लिए राइट टू वाटर के काम के टेंजर जारी कर दिये गए हैं मंत्री पांसे ने विवाक के काम काशका लिखा रखते हुए कहा के कॉंग्रेस ने लोग स्वास्तिय अंतर जी विवाक से संबंदित ग्यारा वचन लोगों से किये थे जिन में से दो को पूरा किया जा चुका है राइट टू वाटर का प्रारूप विशेशगों के साथ बैटकर तियार किया गया है और उस पर काम भी शुरू हो चुका है राइट वाटर एक्ट के लिए एक हजार करोड रुपे का प्रावधान किया गया है जिन में से अठार सी फीजडी को नल से पाने नहीं मिल पा रहा है पुलिस बदमाशों पर निगरानी के लिए मध्यप्रदेश का पहला भोपाल आय एप लाँच करने जा रही है इसकी तैयारिया अंतिम चरण में हैं इस एप से जुलने वाले लोगों के लिए घरों और दुकानों के CCTV फोटेज ने पुलिस कंट्रोल रूम के सर्विलांस रूम में दिखाई देने लगेंगे इससे शहर का ज्यादा तर हिस्सा पुलिस की निगरानी में आ जाएगा भोपाल पुलिस ने भोपाल आई एप लांच करने के तैयारी लगभग पूरी कर ली है अप राधों की रोप्ठाम के लिए घर, दुकान, संस्था और गली महलों में CCTV कैमरे लगाए जाएंगे CCTV कैमरे लगाने में भोपाल पुलिस की टेक्निकल यूनिट सहयोग करेगी होटल, लॉज, रिसॉर्ट और मोटल्स के लिए भी नया अप्लिकेशन लांच किया जाएगा भोपाल आई एप को इंडॉर की एक कमपनी के त्वारा तैयार किया जा रहा है पुलिस की विचेशता है कि इसे डाउनलोड कर लॉगिन करने वाले लोगों के घर, दुकान, अत्वा फैक्टरी या किसी प्रतिष्ठान पर लगाए गया है आई पी एड्रेस के CCTV कैमरे के फुटेज पुलिस के निगरानी में आ जाएंगे पुलिस अपने नए कंट्रोर रूम से सिटी सर्वलेंस से CCTV फुटेज देख सकेगी बोपाल आई अप को यूजर गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकेंगे उसमें अपना नाम पता मोबाइल नंबर और इमेल आईडी रेजिस्टर करना होगा इसके बाद मोबाइल नंबर पर OTP आएगा इसे दर्ज कराने के बाद एक आप्शन खुलेगा जिसमें यूजर को खुद के द्वारा लगाए गए घर दुकान अत्वाफ सेक्टी के बाहर लगे IP एडरेस को CCTV कैमरे की डीटेल अपलोड करनी होगी इसके बाद जियो ट्रैकिंग के माध्यम से यूजर की लोकेशन पुलिस को मिल जाएगी और यूजर के घर की लाइव निगरानी अपने कंट्रोल रूम से कर सकेगी गोपाल आई अप बनाने के पीछे की कहानी काफी रोचक है पुलिस चाहकर भी लोगों के घरों दुकान और संस्थानों में कैमरे नहीं लगा सकती लेकिन लोगों द्वारा लगाए कैमरों के निगरानी कर सकती है इस विचार के साथ पिछले कुछ महीने से पुलिस कंट्रोल जूम में एस पी और आई डी इशाद वली शेहर के अस्तटाल ट्रांसपोर्ट बैंक कॉलोनियों के रहवासी और प्राइवेट सिक्षन संस्थानों आदी के साथ बैठक कर रहे थे सबसे अपील की गई थी कि वे अपने परिसर और उसके बाहर आई पी एड्रेस के सिसी टीवी कैमरे लगवाएं कई ने ऐसे सिसी टीवी कैमरे लगवाए भी हैं अब मैं एप पर इनके फीड होने के बाद पुलिस शहर के बड़े हिस्सों की निगरानी कर सके दी पुलिस ने घुम घुम कर पॉइंट देखे थे एमपी नगर जोन बन में पुलिस में वेपारियों के आगरे पर सर्वे कर आया था जहां CCTV लगा जा सकते हैं यहां 332 ऐसे पॉइंट विले थे यहां CCTV लगाने के बाद पूरा एमपी नगर का जोन बन पुलिस की नजर में आ जाएगा अभी भुपाल आय एप की टेस्टिंग चल रही है जल्द ही इसे लाँच किया जाएगा लोग ज्यादा से ज्यादा इसका उपियों करें ताकि अपराधियों पर नकेल कसी जा सके भुपाल पुलिस का जो ये भुपाला ये कैम्प है वी सपोर्ट डूली और हमें ऐसा लगता है कि इसके थूर विमन अवेरनेस विमन सेफ्टी चाइल्ड अवेरनेस चाइल सेफ्टी भी बहुत हद तक प्रमोट होगा और ये इनिशेटिव फस्ट अफ यूनिक टाइप ह और होप अगर ये ग्रांड सुक्सेस रहा तो इसको और भी सिटीज अडप्त करेंगे और हमारे लिए हुज सक्सेस रहेगी इस बुलेचिन में फिलहाल इतना है आप देखते रहे हैं दखल दखल आपके हाग में संगीत की स्वद लहरियों से सांस्क्रित एक ताने बाने तक चंबल के पीड़ों से नकसलवादियों के गड़ तक जोपड़ी से महलों तक थेलों से मेलों तक पकडंडियों से सड़कों तक गाउं से शेहरों तक व्यापार से उद्योगों तक राजडीती से उटमीती तक तखल न्यूद आप क्या थे? आप देख रहे हैं तखल न्यूद